हेलो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम कक्षा 10 है हमारा, ये अध्याय 12 है, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, NCERT Book है, जिसमें हम अभ्यास 12.2 का देख रहे हैं। ये 12.2 है और इसमें क्या कह रहा है कि आपका 12.2 में एक वृत्ताकार ब्रूच को चांदी के तार से बनाया जाना है, जिसका व्यास 35 मिलीमीटर है। यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक की पूरी जो दूरी है यही व्यास कहलाएगी और यही हमारा दिया है 35 मिलीमीटर। तार को वृत्त के 5 व्यासों, माने एक ये बन गया, ये दूसरा हो गया, इसी तरह से तीसरा बना, फिर चौथा बना और लास्ट में पांचवा, यानी 5 आपके वृत्ताकार व्यास हैं को बनाने में भी प्रयुक्त किया गया है। माने चांदी का तार किनारे लगेगा एक फेरा, उसके बाद आपका देखेंगे ये 5 बार अंदर है। कह रहा है जिससे 10 बराबर त्रिज्यखंडों में विभाजित करता है, यानी ये अगर हम 5 फेरा व्यास में लगाएंगे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, तो कह रहा है इसके कुल 10 पार्ट हो जाएंगे। हमारा यहाँ जो दिया गया है ये कह रहा है हमारा कि अगर हम इस तरह से देखें तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, 10 भाग आपके बन जाएंगे। फिर कह रहा है जैसा कि आकृति, ये आकृति है 12.12 में दर्शाया गया है, तो ज्ञात कीजिए हमें निकालना है कुल वांछित चांदी के तार की लंबाई। लंबाई कहाँ कहाँ तार की लगेगी, यहाँ लगेगी, यहाँ लगेगी, इस तरह से 5 जगह यहाँ लगेगी। और ये दूरी हमारी व्यास है, व्यास का मतलब 2r, और व्यास ही यहाँ पर दे दिया गया है। इसका मतलब अगर इसमें हम 5 से गुणा करते हैं तो अंदर जो इस तरह से तार लगा हुआ है वो मिल जाएगा। दूसरा नंबर हमारा यहाँ वृत्त की परिधि पर लगा हुआ है, तो यही टोटल वांछित तार हो जाएगा। दूसरा एक और पूछा है वृत्त यानी ब्रूच के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। अब इसमें जो एक भाग मिलेगा उसका क्षेत्रफल भी निकालना है। क्योंकि कुल इसमें 10 पार्ट हैं और टोटल कोण 360 अंश का है, उसमें 10 का भाग दे देंगे तो 36 अंश का कोण बनेगा, यानी यहाँ जो कोण बनेगा ये 36 डिग्री का बनेगा। तो पहले हम आते हैं कुल वांछित चांदी के तार, तो हमारा बन जाएगा यहाँ पर हम आ जाएंगे तो लिखेंगे हल। हल में क्या मिलेगा हमारा कुल तार की लंबाई, कुल तार की लंबाई। तो तार की लंबाई बराबर कहाँ कहाँ मिलेगा, पाँच गुणे व्यास, क्योंकि करा ये यहाँ से यहाँ तक व्यास है और पाँच व्यास में लगे हुए हैं, यानी पाँच बार व्यास बना हुआ है और उसके साथ साथ तार किनारे भी लगा है। तो प्लस वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि, ये वृत्त की परिधि हो गई। अब यहाँ आ जाएंगे तो पाँच गुणे व्यास, और व्यास का मान उसने दिया है यानी टू आर जिसको हम कहेंगे व्यास, वो पैंतीस मिलीमीटर है, यानी इसका मतलब इसमें पैंतीस का गुणा हो जाएगा। और वृत्त का व्यास टू पाई आर होता है। तो अगर हम बात करें पाँच पच्चीस पच्चीस और पाँच तीन पंद्रह दो सत्रह, और यहाँ आ जाएंगे pi into two R, two R को ही व्यास कहेंगे और इसका मान डायरेक्ट पैंतीस दे दिया है, तो एक सात पाँच होगा, प्लस यहाँ आ जाएंगे तो बाईस बटे सात होगा और इसका मान डायरेक्ट हमें पैंतीस मिल जाएगा। तो सात पच्चीस पैंतीस, पाँच दो ने यानी एक सौ पचहत्तर ये हमारा मिल गया, और प्लस सॉरी तो यहाँ आ जाएंगे प्लस पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस एक ग्यारह, जोड़ लेंगे पचहत्तर दस पचासी बन जाएगा, एक एक दो हो जाएगा, तो हमारा आंसर दो सौ पचासी मिलीमीटर ये आंसर बन जाएगा। नंबर एक ये था। और नंबर टू, नंबर टू में क्या कह रहा है, ब्रूच के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल भी हमें ज्ञात करना है। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हम आ जाएंगे यानी ब्रोच, ब्रोच, ब्रोच के प्रत्येक भाग का क्षेत्रफल, भाग का क्षेत्रफल, चूंकि ये त्रिज्यखंड बना हुआ है तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर हमारा होता है थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर। तो यहाँ आ जाएंगे तो थीटा का मान अभी हमने पीछे पाया कि पूरा तीन सौ साठ है, उसमें दस पार्ट हैं, तो तीन सौ साठ में जब हम दस का भाग दे देंगे तो छत्तीस अंश आएगा। यहाँ छत्तीस बन जाएगा और बटे तीन सौ साठ रहेगा। पाई का मान हम बाईस बटे सात रखेंगे और आर का मान यहाँ से हमें निकालना है। तो यहाँ पर चूँकि टू आर दे दिया है, टू आर बराबर पैंतीस है, अगर आर की बात करें तो पैंतीस बटे दो का होल स्क्वायर बन जाएगा, सॉरी पैंतीस बटे दो बनेगा आर का मान। तो यहाँ पर स्क्वायर है इसलिए लिख देंगे पैंतीस बटे दो का होल स्क्वायर। अब इसी को हमें हल करना है, तो आइए इसको हल करके देखते हैं क्या आंसर मिलता है।
ये हमारा टू आर का मान दिया था। अब यहाँ आ जाएंगे, इसे काटेंगे तो दस यहाँ मिल जाएगा। तो क्या मिला हमें, मिल गया बाईस बटे सात, बाईस बटे सात मिला और नीचे दस है तो नीचे हम दस लिख देंगे। पैंतीस का स्क्वायर करेंगे तो पैंतीस का स्क्वायर का मतलब होता है तीस पाँच पैंतीस का स्क्वायर। जब इकाई का अंक पाँच होता है तो पाँच पच्चीस पच्चीस और तीन के बाद चार आता है, तीन चौक बारह, यानी पैंतीस का स्क्वायर बारह सौ पच्चीस होगा। तो यहाँ आ जाएंगे तो हम लिखेंगे बारह सौ पच्चीस और दो का स्क्वायर चार बन जाएगा। अब इसी को हम काटना शुरू करेंगे तो सात से काटते हैं, सात एक का सात, पाँच बच गया, फिर सात सते उनचास यानी पचास, तीन बच गया, सात पच्चे पैंतीस, यानी ये सात से कैंसिल हो गया। अब आगे आ जाएंगे तो अगर हम बात करें दो से काटेंगे, दो दूनी चार, दो से काट देंगे तो ग्यारह आएगा। अब गुणा अगर करते हैं तो ग्यारह पच्चे पचपन की पाँच हासिल लगा। अच्छा और आगे आ जाते हैं और ले लेते हैं, पाँच दूनी दस हो गया, पाँच से काटेंगे पाँच तीन पंद्रह और दो सत्रह, पाँच पच्चे पच्चीस, यानी ऊपर बचा हमें ग्यारह गुणे पैंतीस, ग्यारह गुणे पैंतीस मिल गया और नीचे क्या मिला, दो दूनी चार बन गया। तो गुणा करेंगे ग्यारह पच्चे पचपन के पाँच हासिल पाँच, ग्यारह तीन तैंतीस, पाँच अड़तीस और बटे दो दूनी चार, ये हमारा आंसर बन जाएगा। अगर इसको हम दशमलव में चेंज करते हैं, चार नवाई छत्तीस और छत्तीस दो अड़तीस, पाँच उतालिए चार छंग चौबीस, एक बच गया, चार दूनी आठ, दो बचा चार पच्चे बीस, तो यानी हमारा आंसर मिल जाएगा छियानवे दशमलव दो पाँच और यही हमारा आंसर हो जाएगा प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। तो ये हमारा चूँकि दिया गया था किसमें हम देखेंगे कि ये दूरी मीटर में है कि सेंटीमीटर में, तो इसने कहा था व्यास मिलीमीटर में है, तो इसका मतलब हो गया कि ये जो बनेगा ये मिलीमीटर स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि क्षेत्रफल दिया गया है। तो क्षेत्रफल क्या मिल जाएगा, millimetre square, M M sorry M M square बन जाएगा और यही हमारा दूसरा आंसर बन जाएगा। तो एक आंसर आपको यहाँ मिला और एक आंसर आपको वहाँ मिल गया। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर यानी नौ, ये है हमारा क्वेश्चन नंबर नौ है। तो इस तरह से हमारा ये आंसर बन जाएगा। तो थैंक्स फॉर वाचिंग। इस तरह की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को लाइक करें।